जो सुपर हिट डिजाइन मैंने आपको पिछले बार दिखाई थी उसके पांचो कलर बनके आ गए है जल्दी से जल्दी आप लोग बुक कर दें जो आपको चाहिए हो तो यह पांचो कलर है देखिए इसके अंदर इसमें अंदर कलर कोरा लगवा के बनाया गया मैटेरियल है यह देखिए आप बहुती शांदार पीस है पांच कलर है मैं पांचो खोल के दिखा देता हूँ ताके आपको पांचो का लुक पता लग जाए कैसा लुक आता है इसके अंदर पांचो कलर अलग अलग है यह देखिए एक से एक शांदार है तोड़ा पास करके दिखा दो एक यह रेगुलर कलर जिसे भी चाहिए है फौरण आप बोल दो इसको क्योंकर यह डिजाइन ऐसी है जैसे ही वीडियो डिलता है वैसे ही खतम हो जाती है और एड्रेस मैंने आपको पहले बताया था पहले एड्रेस इधर से बता दिया था आपको जामा मस्जित की साइट से जब आएंगे आप तो जामा मस्जित के सामने मटिया महल मटिया महल से आगे आप आएंगे चितली कबर और चितली कबर से थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो आपको तिरहा बैरम खां मिल जाएगा तिरहा बैरम खां पे ही पड़ता है जटवाड़ा जटवाड़े के सामने ही में रोड के उपर ही हमारा शोरू में जटवाड़े के सामने हमारा बोर्ड बैनर वगरा आपको लगा हुआ नजर आ जाएगा तो दोस्तों इसके देख चार और पांच ये पांच कलर आपको दिखा दिये हैं अगर आप जो है में रोड से दरियागन से आना चाहते हैं तो में दरियागन से आप गोलचा सिनेमा के बरावर से आएंगे सरसायद रोड है और सरसायद रोड से जैसे ही आप आगे आएंगे तो तिरहा बहरम खां आप किसी से भी पूछ लेंगे बिल्कुल सिंपल एडरेस है और अगर आप मेट्रो से आना चाते हैं तो दिल्ली गेट मेट्रो स्टेशन पड़ेगा और आपको बाहर आना है गेट नमबर 3 से दिल्ली गेट मेट्रो के गेट नमबर 3 से आप बाहर आएंगे और बाहर आता है याप तिरहा बहरम खाँ पूछ लेंगे तो आप सिंपल ही आ जाएंगे तो एक ये देखिए आप नई डिजाइन आई है सिल्क में कस्टमर हमारे मांग रहे थे ये सिल्क के अंदर एक नई डिजाइन आई है हैवी के अंदर है ये इसके अंदर बैक में भी काम आएगा ये तो फ्रेंट हो गया मल्टी कलर का वर्क है थोड़ा सा पास से दिखा दे ना मल्टी कलर का वर्क है उपर को दिखाओ लमतर वाला यहां पे ठीक है और ये देखो आप ये इसकी बैक आएगी ये बैक है फ्रेंट बैक पे काम हो गया और ये इसकी बाजू आएगी ये अभी पीज बन के आए हैं ये दोनों बाजू है लेके ये दोनों बाजू आजाएंगी और ये इसकी शलवार का कपड़ा हो गया और देखिए ये इसका दुपट्टा आता है इस तरह से इसका दुपट्टा होता है नेट का ये नेट का दुपट्टा आएगा और इस नेट के दुपट्टे के उपर ये चारो तरफ इतना चोड़ा बॉर्डर अटेज कर दिया जाएगा इस तरह से जैसे आपने लहेंगों के दुपट्टे देखे होंगे इस तरह से लहेंगों के दुपट्टे की तरह यह चारो तरफ बॉडर आ जाएगा इस सूट का इस तरह से यह दुपट्टा आ जाएगा पूरा चारो तरफ इस तरह से बॉर्डर पेस्ट हो जाता है इसके बिल्कुल लहेंगे की तरह दुपट्टा इसका आएगा बनके इसका एक कलर और दिखा देता हूँ इसमें एक डिजाइन और आई हुई है यह पीछ कलर में है और बिल्कुल लेटेस्ट डिजाइन है और बहुत बारीक काम है यह बहुत ही शांदार काम बना हुआ है कारखाने की बनीवी सेटिंग है यह सारी पास से इसका वर्ग दिखा दो एक बार बहुत ही शांदार बहुत साफ उतरा वर्ग करा हुआ देखो अब दपके का टोटल प आसफास होगी 18-20 इंच के आसफास बाजू है यह इसका शलवार का कपड़ा आ गया और जैसा पहले दुपट्टा आपको दिखा जाता सेम वैसे यह दुपट्टा आ गया और इसके दुपट्टे के अंदर भी यह बॉर्डर पेस्ट होंगे चारों तरफ तरफ तो यह दे दिखा रखा इस तरह से कुल कुछ इस तरह से और अंदर के बूटे स्के अंदर आप देखी रहें इसके इंदर यह बूटे वगयरा पड़े हुए हैं तरहिक यह बे करे से दुपट्टा भी है और अब एक चीज दिखाता हूँ आपको हमारे पास आई है गरारे में गरारे की काफी डिमांड आ रही थी तो गरारे का हमारे पास ये पीस बन के आ गया है गरारे की शेट गरारे की सारी चीज़ें आपको दिखा देता हूँ यह गरारे की शेट आएगी गरारी की शेट जो है हाइट में थोड़ी कम आती है 36 इंच के असपास आएगी यह 36 इंच प्योर दपके काम आएगा देखो आप प्योर दपके काम होगा और यह देखिए आप यह जो पैंचे होते हैं गरारे के यह दो पार्ट में बनते हैं यह एक पैंचा यह आएगा यह पूरा एक पैंचा है देखो आप इस तरह से दिखाओ करके इसका एक पैंचा है पूरा यह यह एक portion है और इसका दूसरा portion सेम ऐसे ही एक और आ जायेगा यह गरारे का दूसरा portion आ गया यह भी पूरा लंबा इसी तरह से होगा लगबग धाई मीटर के आसपास एक तरफ का गहरा होगा इसका और वो फ्रेंट दिखाया था आपको शैट का यह बैक में भी काम आएगा इसके बैक में बूटी के साथ नेक और दामन बना हुआ आएगा और यह दुपट्टा आएगा इसका सेम टीशू के कपड़े का और इसमें भी इस तरह से यह बॉडर पेस्ट होगा चारो तरफ वो सारे काम करा के दूँगा आपको यह चारो तरफ बॉडर पेस्ट हो जाएगा फोर साइट बॉडर हो जाएगा और ये जो पैंचे बनेंगे इसके ऊपर ये बनारसी मैं आपको दूँगा ये बनारसी बनेगा ऊपर का जो पोर्शन होता है जो जिसको नेकर भी कहते हैं तो यह जो वर्क है जो गुटने से नीचे आएगा और उसके उपर का पोर्शन जो है यह बनार सी का आजाएगा तो यह आप देख लो आप प्योर दपके की चीजे हैं और धाई डाई मीटर के दोनों साइड के यह यहाँ पर आपको पल्लू मिल जाएगे जो कि काफी हैवी बना हुए है तो इसमें आप कलर बनाना चाहेंगे डिजाइन बनाना चाहेंगे जैसे वो सूट की डिजाइन है आपको दिखाईए नीचे यह वाली जो नीचे सूट की डिजाइन साब को दिखाई हैं इसमें आप गरारा बनवाना चाहेंगे तो इसके अंदर भी गरारा बन जाएगा जाएगा गरारे के लिए और यहां पर एक घुटने के ऊपर यही बॉर्डर आ जाएगा और उपर का पॉर्शन प्लेन आ जाएगा तो गरारे में डिजाइन है बिल्कुल इसी तरह से इस आई जायेगा यह पुरा दाइमीटर के दो पीस को आपको बनी हूँगे मिलेंगे बाकि स्टिचिंग आपको करानी पड़ेगे अपने टेलर से तो पत्रा मैं पर सकते हैं इसलिए नहीं है नहीं कर सकते नहीं हो यह कुछ हमारा होलसेल का जाधा काम है तो उनको दिक्कत होती है फिर बेचने में मैं अगर रेट ओपन कर देता हूं मैंने किसी चीज़ के रेट बता दिये माले यह गरा रहा इसके 25,000 रुपए आपको रेट बता दिये और 25,000 का मैंने वैपारी को दिया तो फिर वो बेचेगा कैसे अगर मैं रेट खोल दूँगा तो इसलिए रेट नहीं बताता हूं मेरे वैपारियों को दिक्कत होती है वैपारी नाराज होते हैं और में काम हमारा वैपारियों से ही है उनसे काम मैं बंद नहीं कर सकता तो उनकी बात को थोड़ा सा फालो करना ही पड़ता है तो इसी के स झाल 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 झाल